Hello friends, welcome to study with smartness. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमने दिल्ली सल्तनत पिछले क्लास में पढ़ा, दिल्ली सल्तनत के दूसरे वंश खिलजी वंश के बारे में पढ़ा। तो दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि दिल्ली सल्तनत का तीसरा वंश, वो और वो है तुगलक वंश। दोस्तों, तुगलक वंश बहुत ही इंपॉर्टेंट वंश है, इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में, जो कि जो कि आपको पता होने चाहिए, ठीक है। दोस्तों, आज हम तुगलक वंश के बारे में डिटेल जानकारी लेंगे। आपको हर वो चीज़ आपको पता होगी इस वीडियो में, यदि आपने पूरा देखा तो आपको जो एग्ज़ाम के में पूछी जाती है, ठीक है। तो दोस्तों, यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं उनकी डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन, उसके लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इसकी जो स्थापना की थी वह की थी गयासुद्दीन तुगलक ने। अब ये कौन था, गयासुद्दीन तुगलक कौन था? दोस्तों, जैसा कि आपको मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि दिल्ली सल्तनत में खिलजी वंश, जो कि सेकंड नंबर का वंश था, उसका जो अंतिम शासक था वह कौन था? वजीर खुसरो खां, ठीक है। आपको याद होगा वजीर खुसरो खां अंतिम शासक था। तो दोस्तों, वजीर खुसरो खां के शासनकाल में जो गयासुद्दीन तुगलक था, ये पंजाब का गवर्नर था, ठीक है। यह पंजाब का उस टाइम पर गवर्नर हुआ करता था। और दोस्तों, इसने क्या किया था कि इसने वजीर खुसरो खां की हत्या कर दी थी और तुगलक वंश की स्थापना की थी, ठीक है। तो आपको याद रखना है, ये पूछा जाता है कि गयासुद्दीन तुगलक राजा बनने से पहले क्या क्या करता था, मतलब तो गवर्नर कहाँ का गवर्नर था, ये भी पूछा जा सकता है। तो ये पंजाब का गवर्नर था, ठीक है। दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वजीर खुसरो खां है जो, वजीर खुसरो खां जो खिलजी वंश का अंतिम शासक था, उनका, उनके गुरु का नाम था निजामुद्दीन औलिया जी। आपको पता होगा निजामुद्दीन औलिया जी की जो दिल्ली में दरगाह है, ठीक है, तो वह उनके गुरु हुआ करते थे। तो जब उसने गयासुद्दीन तुगलक ने वजीर खुसरो खां की हत्या की थी तो उन्होंने क्या किया था कि निजामुद्दीन औलिया को अपना सलाहकार नियुक्त कर लिया था, ठीक है। तो जो वजीर खुसरो खां के गुरु थे उनको सलाहकार नियुक्त कर दिया था, ठीक है। तो आपको दोनों चीज़ें याद रखनी है दोस्तों, इनमें दोनों फ़र्क हैं बहुत, ठीक है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में गयासुद्दीन तुगलक के बारे में देख लेते हैं। दोस्तों, जो खिलजी जो तुगलक वंश है वह 1320 से 1414 तक चला था, ठीक है। तो आपको 94 वंश का पूरा देखना है। और यही दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा काल, यदि कि पूछा जाता है कि दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा कार्य मतलब काल किसका था, तो वह तुगलक वंश का ही था, 94 वर्ष, ठीक है।
तो चलिए फर्स्ट इसके देख लेते हैं। जो संस्थापक था वह था गयासुद्दीन तुगलक, जिसका टाइम पीरियड था 1320 से 1325 तक। ठीक है दोस्तों, आपको पहली चीज़ पता होनी चाहिए, इसने दिल्ली में तुगलकाबाद नामक शहर की स्थापना की थी। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कई बार कि तुगलकाबाद शहर की स्थापना किस शासक ने की थी। ठीक है, तो वह था गयासुद्दीन तुगलक। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के लिए नहरों का निर्माण करने वाला पहला शासक था। दोस्तों यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण करने वाला पहला शासक कौन था। दोस्तों इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं, सिंचाई के नहरों नहरों का निर्माण करने वाला पहला शासक कौन था और सबसे ज़्यादा नहरें निर्माण नहरों का निर्माण करने वाला शासक कौन था। तो दोस्तों इनमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो पहले शासक था नहरों का निर्माण करने वाला वह था गयासुद्दीन तुगलक। ठीक है, और जो सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण करने वाला था वह था फिरोज शाह तुगलक। आपको याद रखना है, तुगलक वंश में ही आगे आने वाला जो शासक है वह है फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, तो आपको दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। जो पहला शासक था वह था गयासुद्दीन तुगलक, जो सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण करने वाला शासक था वह था फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, तो आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी है दोस्तों। <clears throat> Sorry, इसने 1323 में अपने बेटे जूना खां को तेलंगाना मिशन पर भेजा और इसने तेलंगाना को तुगलक वंश में मिलाया। ठीक है, और तेलंगाना का नाम बदलकर सुल्तानपुर रखा। ठीक है, तो आपको दो, दोस्तों याद रखना है कि जो 1323 में इसका जो बेटा था जूना खान, दोस्तों ये भी आगे आगे चल के यही शासक बनेगा जिसके बारे में आपने पढ़ा होगा, मोहम्मद बिन तुगलक, वह इसी का नाम था, जूना खां का ही नाम था। ठीक है, तो जूना खां तेलंगाना मिशन पर गया था, उसको जीत कर उसने तुगलक वंश में मिला लिया था और उसका नाम रखा था क्या, सुल्तानपुर। ठीक है, आपको याद रखना दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट है, हजरत निजामुद्दीन औलिया नामक सूफी संत इसके दरबार में थे। दोस्तों हजरत निजामुद्दीन जी को क्या बोला जाता है, महबूब इलाही। दोस्तों यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महबूब इलाही। ठीक है, ये आपको याद रखना कि महबूब इलाही किसको बोला जाता है, तो वह है हजरत निजामुद्दीन औलिया साहब। ठीक है, आपको याद रखना है दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट है, 1325 में बुगारा खान जो कि बंगाल का इख्तिदार था। ठीक है, आपको याद रखना बंगाल का इख्तिदार कौन था, बुगारा खान ने दिल्ली के सल्तनत में के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। तो दोस्तों इसी विद्रोह को दबाने के लिए गयासुद्दीन कहाँ जाता है, बंगाल जाता है। ठीक है, बंगाल जाता है। तो जब वह जाता है तो अपना ये जो दिल्ली होती है, तो दिल्ली का जो कार्य होता है, मतलब उसका जो बागडोर होती है उसके शासन की, वह किसको सौंप के जाता है, अपने सलाहकार निजामुद्दीन औलिया जी को। ठीक है तो दोस्तों, लेकिन उनको कुछ काम भी सौंप के जाता है। उनको बोल के जाता है कि आप एक काम करिएगा, मेरा एक महल बनवा दीजिएगा। ठीक है, महल। और सेकंड होता है नहरों का निर्माण, पेड़ पौधे लगवाना और उनके आजू बाजू चबूतरे बनवाना। ठीक है, तो ये काम बोल के जाता है किसको? निजामुद्दीन औलिया जी को, ठीक है। दोस्तों इसके बारे में जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि जब वह दिल्ली से बंगाल जाता है युद्ध को मतलब विद्रोह को दबाने के लिए, लेकिन जब वहाँ से वापस आता है तो ये पैगाम भेजता है कि मैं आ रहा हूँ तो मेरा काम पूरा हुआ है कि नहीं हुआ है। मतलब जो ये काम सौंप गया था कि मेरा महल बनवा देना और ये सब नहर वगैरह, तो वह काम पूरा हुआ है कि नहीं हुआ है, तो यह जानने के लिए एक पैगाम भेजते हैं। तो दोस्तों आपको बता दूँ, इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो होगा कि कई लोग बोलते हैं दिल्ली अभी दूर है। यह क्वेश्चन किसने किससे कहा था? यह क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, आपको याद रखना है, पॉइंट डाउन करके रखना है कि दिल्ली अभी दूर है या किसने किससे कहा था। तो दोस्तों जब वह गयासुद्दीन तुगलक ने पैगाम भेजा था कि मैं आ रहा हूँ, तब उनके जो सलाहकार थे निजामुद्दीन औलिया जी, उन्होंने बोला था कि आप आइए, दिल्ली अभी दूर है, ठीक है। तो यह आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है कि निजामुद्दीन औलिया जी ने बोला था उसके जवाब में, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट है, 1325 में लकड़ी के महल में गयासुद्दीन तुगलक की हत्या कर दी गई, इसका मकबरा दिल्ली के तुगलकाबाद में है। दोस्तों जब वह वापस आ रहे थे, कहाँ से? बंगाल से, विद्रोह को दबा कर, तो उनके स्वागत के लिए उनके जो पुत्र थे कौन? जूना खान, मतलब मोहम्मद बिन तुगलक, तो उन्होंने इस पूरे भव्य महल की व्यवस्था की थी। लकड़ी का अच्छा बड़ा महल बनवाया था, ठीक है, बड़ा सा गेट बनवाए थे। लेकिन लेकिन दुर्भाग्यवश क्या होता है, जैसे ही वहाँ से निकलते हैं कौन? गयासुद्दीन तुगलक आते हैं, तो वह जो गेट रहता है वो उन्हीं के ऊपर गिर जाता है, तो जिसमें दब कर के गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना। और इनका मकबरा कहाँ बना है? दिल्ली के तुगलकाबाद में बना है। दोस्तों अब गयासुद्दीन तुगलक जी की मृत्यु के बाद उनका जो पुत्र था वह कौन था? जोना खान। अब वही शासक बनता है, अगला शासक, ठीक है। तो चलिए अब मोहम्मद बिन तुगलक उर्फ जूना खान के बारे में पढ़ते हैं। तो दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक उर्फ जूना खान, इनका जो टाइम पीरियड है वह है 1325 से तेरह सौ इक्यावन, जो कि लगभग 26 साल है, ठीक है। इनका वास्तविक नाम क्या था? जूना खान उर्फ जौना खान। दोस्तों अधिकतर जगह जूना खान ही मिलता है, तो आपको दोनों ही याद रखना है, जूना खान उर्फ मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। इसे पागल सुल्तान कहा जाता था। दोस्तों इनको पागल सुल्तान भी कहा जाता था और पढ़ा लिखा मूर्ख भी कहते थे। तो आपको याद रखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पढ़ा लिखा मूर्ख दिल्ली सल्तनत में किस शासक को कहा जाता था, तो दोस्तों वह मोहम्मद बिन तुगलक को कहा जाता। दोस्तों ये बहुत ही पढ़े लिखे विद्वान इंसान थे, लेकिन कुछ इनके जो डिसीजंस थे वो उस परिस्थिति के अनुसार गलत प्रभावित हुए या गलत पड़ गया, जिसके कारण से इनको ये सब चीज़ें बोली गई। लेकिन वह वास्तविक में बहुत ही विद्वान इंसान थे, मतलब वो आज की नहीं वो कल की सोचते थे, मतलब आने वाला जो कल है उसके लिए सोचकर वो निर्णय लेते थे। लेकिन जो उनका वर्तमान समय था वह उसके लिए उचित नहीं होता था। तो उसकी वजह से उनके जो डिसीजन थे वह गलत साबित हो गए, जिसकी वजह से उनको ये सब चीज़ें बोलने बोलने लगे लोग, ठीक है। तो पहली चीज़ उनको पढ़ा लिखा मूर्ख, सेकंड है पागल सुल्तान, और दोस्तों थर्ड इनके बारे में बोला जाता है कि इनको मनियारों का राजा कहा था, कहा जाता था, ठीक है, मनियारों का। ये थर्ड चीज़ आपको याद रखनी है, मतलब तीनों चीज़। दोस्तों नेक्स्ट है, यह अरबी और फारसी का महान विद्वान था, ठीक है, आपको दोनों ही याद रखना है क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ ये महान, क्योंकि पढ़े लिखे बहुत विद्वान इंसान थे, ठीक है। नेक्स्ट, इसके शासनकाल में 1333 ईस्वी में दक्षिण अफ्रीकी यात्री मोरक्को से इब्न बतूता इसके दरबार में आया था। दोस्तों 1333 में आपको याद रखना है, 1333 में अफ्रीकी मतलब अफ्रीका देश के मोरक्को से, मोरक्को से कौन आया था? इब्न बतूता आया था, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत आईएमपी के रूप में लिख लीजिए आप, यदि आपको पता नहीं है तो पता मतलब लिख लीजिए, यदि आपको नहीं पता है तो ठीक है। इब्न बतूता, ठीक है, इसने इब्न बतूता को अपना काजी नियुक्त किया। कुल मिलाकर दोस्तों मैं यह कहना चाहता हूँ कि यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है। इब्न बतूता ने रहला नामक पुस्तक लिखी। दोस्तों यह इसकी पुस्तक और यह इसका जो देश है कि कहाँ से, किस देश से आया था यह, और यह किसके शासनकाल में आया था। तीन चीज़ें दोस्तों इब्न बतूता से तीन चीज़ें पूछी जाती हैं कि यह किसके शासनकाल में आया था, मोहम्मद बिन तुगलक के, ठीक है। यह किस देश से आया था, मोरक्को से, ठीक है। और इसकी पुस्तक का नाम क्या है, तो वह है रहला, ठीक है। दोस्तों आपको ये तीनों ही क्वेश्चन बहुत अच्छे से याद रखने हैं, इन तीनों क्वेश्चन में से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। दोस्तों रहला के अनुसार कश्मीर, बलूचिस्तान व राजपुताना को छोड़कर संपूर्ण हिंदुस्तान पर मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था। दोस्तों जो इब्न बतूता ने पुस्तक लिखी है रहला, उसके अनुसार लिखा है, इसने बोला है कि कश्मीर, कश्मीर और बलूचिस्तान व राजपुताना को छोड़कर संपूर्ण हिंदुस्तान पर मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था, ठीक है, उसके अनुसार बोल रहा है ये। दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ी वेतन प्राप्त सेना इसी की थी। दोस्तों बोल रहा है कि दिल्ली में सबसे बड़ी सेना जिसको वेतन प्राप्त था वह मोहम्मद बिन तुगलक की ही सेना थी। और दोस्तों आपको एक बात बता दूं कि जो योग्यता के आधार पर नौकरी देना जो स्टार्ट किया था वह मोहम्मद बिन तुगलक ने ही स्टार्ट किया था। आपको याद रखनी है दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक ने ही योग्यता के आधार पर नौकरी देना प्रारंभ किया था, ठीक है। नेक्स्ट है, इस पुस्तक में भारत और मोरक्को के बीच व्यापार का वर्णन है। दोस्तों यह जो इब्न बतूता था यह कहाँ का था, मोरक्को। तो इसने जो पुस्तक लिखी है वह भारत और मोरक्को के बीच के व्यापार का वर्णन लिखा है उसमें, ठीक है। रहला में दुनिया का सबसे प्रसिद्ध व समृद्ध शहर दिल्ली को बताया गया है। रहला में दिल्ली को बताया गया सबसे प्रसिद्ध और समृद्ध शहर भारत का। सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास करने वाला यह प्रथम सुल्तान था। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि सती प्रथा से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। अलग अलग टाइम पे किस किस शासक ने इसके प्रति कानून के प्रतिबंध लगाए, किसने क्या एक्शन किए, ये सारी चीज़ें बनती हैं और लास्ट में किसने इसको ख़त्म किया, ठीक है। तो सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास करने वाला यह प्रथम सुल्तान था, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट देख लेते हैं। दोस्तों लिखा है, भारत में सती प्रथा की शुरुआत गुप्त काल में मतलब तेरह सौ उन्नीस से पाँच सौ चालीस ईस्वी में हुई। मतलब भारत में जो सती प्रथा की शुरुआत हुई थी दोस्तों, वह गुप्त काल के टाइम पीरियड पे हुई थी, ठीक है। और दोस्तों जो सबसे पहली सती बनी हुई थी वह कौन थी? गुप्ता पीरियड के जो रामगुप्त थे उनके जो सेनापति थे कौन? गोपराज। गोपराज की पत्नी थी, वह सबसे पहली भारतीय महिला हुई जो कि सती हुई थी। यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यह ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपको बहुत कम ही मिलते हैं। आपको दोस्तों बहुत किताबें ढूंढनी पड़ेंगी, बहुत पढ़ना पड़ेगा, तब आपको इतनी डिटेल्स मिलती हैं। दोस्तों मैंने बहुत सारा आपको ढूंढ के बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्टर जो कि आपके एग्जाम के लिए ही दृष्टि से बनाए गए हैं, इसलिए मैं आपको ये सब चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप यदि को यदि लगता है कि हाँ मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, तो आप इस चैनल के लिए प्लीज़ थोड़ी सी लाइक एंड सब्सक्राइब बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों और ये जो इसका एरण अभिलेख है, एरण अभिलेख दोस्तों यह किसने लिखवाया था? यह भानुगुप्त ने लिखवाया था, ठीक है। यह भी आपको याद रखना है, एरण अभिलेख भानुगुप्त ने लिखवाया था, जिससे यह जानकारी मिलती है कि सबसे पहली सती कौन बनी थी, वह बनी थी गोपराज की पत्नी, जो कि रामगुप्त के सेनापति थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों सती प्रथा पर बैन लगाने वाले शासक, आपको आप बता दें सती प्रथा के बारे में कौन कौन से शासक ने एक्शन लिया। दोस्तों सबसे पहला नाम आता है फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। सेकंड आता है अकबर, अकबर, ठीक है। और जो थर्ड आता है दोस्तों वह है औरंगजेब, ठीक है। आपको तीनों ही नाम याद रखने हैं सती प्रथा, ठीक है। और अभी अपन ने जो पढ़ा उनका भी। लास्ट में दोस्तों अठारह सौ उनतीस में भारत में सती प्रथा का पूर्णतः अंत किसने किया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। दोस्तों यह नाम बहुत ही एग्जाम में पूछा ही जाता है। इन तीनों नाम से यदि नहीं भी पूछा जाएगा तो लेकिन इससे ज़रूर पूछा जाएगा, ठीक है। वैसे तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे भी पूछा जा सकता है, लेकिन अधिकतर जो मैक्सिमम टाइम देखा गया है वह इसी से पूछा जाता है, लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, एमबीटी मतलब मोहम्मद बिन तुगलक के ही शासनकाल में सर्वाधिक विद्रोह हुए हैं। दोस्तों जो सबसे ज़्यादा विद्रोह हुए हैं वह मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे ही हुए हैं, ठीक है। दोस्तों सत्ताईस revolts in South India and seven revolts in North India, कहने का मतलब सत्ताईस जो विद्रोह हुए हैं वह दक्षिण भारत में हुए हैं। दोस्तों इसका जो शासनकाल था, जैसे अभी रेहला के अनुसार देखा जाए तो यदि मान लीजिए जैसे भारत है, मान लीजिए ये भारत है, मान लीजिए भारत है, ऐसे थोड़ा सॉरी गलत बन गया है, लेकिन अभी देख लीजिए। यहाँ पे जो कश्मीर है, यहाँ पे बलूचिस्तान है और यहाँ पे राजपूताना है, इस एरिया में आते हैं, ठीक है। अब इसके यहाँ पे यदि शासन छोड़ दिया जाए रात में राज, राजस्थान वाला हिस्सा, तो दोस्तों यहाँ से पूरा लेके ये दक्षिण भारत तक इसका शासनकाल था। तो दोस्तों ये इसकी राजधानी जो थी दिल्ली में थी। अब इसको नीचे तक का शासन संभालना था, लेकिन इस यहाँ से इतना शासन जो दक्षिण भारत का राज्य आ जाता है, इसके नीचे इसकी जो पहुँच थी वह बहुत कम होती थी, ठीक है। इसलिए सबसे अधिक जो विद्रोह होते थे वह होते थे दक्षिण भारत में। सत्ताईस विद्रोह हुए हैं दोस्तों, सत्ताईस विद्रोह कम नहीं होते सत्ताईस, ठीक है। और जो सात विद्रोह हुए हैं वह नॉर्थ इंडिया में इस वाले एरिया में हुए हैं, ठीक है। तो आपको दोनों ही चीज़ याद रखनी है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है मंगोलों का फिफ्थ आक्रमण, जो कि मोहम्मद बिन क्या है, मोहम्मद बिन तुगलक टाइम पर हुआ था। मंगोलों का फिफ्थ आक्रमण जो हुआ था मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे हुआ था। दोस्तों आपको याद रखना कि जो फिफ्थ आक्रमण हुआ मोहम्मद बिन तुगलक, जो फोर्थ आक्रमण हुआ तो वह अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे हुआ था, खिलजी वंश के समय। लेकिन दोस्तों जब जलालुद्दीन खिलजी शासन में था, जलालुद्दीन खिलजी ने किसको भेजा था? अलाउद्दीन खिलजी को भेजा था विद्रोह को दबाने के लिए, और उसने पराजित कर दिया था मंगोलों को, ठीक है। और उसके बाद ही आया था जब उसने फिर उसको जलालुद्दीन खिलजी को हटा करके शासन में बैठ गया, तो उसकी हत्या हत्या करके कहाँ? कड़ा में। कड़ा कहाँ आता दोस्तों? कौशाम्बी यूपी में। तो दोनों आपको याद रखना, यूपी में आता है कड़ा, जहाँ पे उसकी हत्या की गई थी। किसकी? जलालुद्दीन खिलजी की। दोस्तों इसके जो कुछ फेलर डिसीजन है जिसके कारण इसके जो इसको पढ़ा लिखा मूर्ख या फिर मनियारों का राजकुमार और क्या नाम से जो बोला जाता है इसके बारे में गलत है, ठीक है। तो वह क्यों बोला जाता है वो आपको देख लेते हैं। तो उसके इसके जो कुछ डिसीजन थे उसकी वजह से इसको बोला जाता है, ठीक है। दोस्तों इसका जो पहला डिसीजन, जो फेलर डिसीजन था वह था इसने अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया। दोस्तों ये बहुत ही रेयर चीज़ थी जो आपको इसने की थी, बट अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको बता दूं ये कैसे क्या हुआ था, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों ये मान लीजिए भारत है, ये भारत है, ठीक है। उसकी राजधानी थी यहाँ दिल्ली में। अब उसने जो राजधानी परिवर्तित की वह कहाँ की? दौलताबाद, जो कि आता महाराष्ट्र में, यहाँ। अब दोस्तों यहाँ से राजधानी परिवर्तित करना यहाँ, उस टाइम पर ना कोई एरोप्लेन था, ना कोई ट्रेन थी, ना तो कुछ था। अब उसको जाना कैसे है? वह अपने राजा मतलब घोड़ा में बैठता या हाथी में बैठता, जिसमें भी बैठ के वो चल गया। लेकिन जो उसकी पब्लिक थी दोस्तों, उसकी जो सेना थी, वह इतने रास्ते बहुत ही पैदल चलवाना, मतलब इतना लंबा रास्ता पैदल चलना, उसमें से बहुत ही लोग, काफ़ी लोग की तो मृत्यु ही हो गई रास्ते में आते आते।
और यह बहुत इसका और इतनी बड़ी इसने जो किया था वह शायद गर्मी का मौसम था, तो बहुत ही लोगों को बहुत ही मतलब कष्ट के सहना पड़ा था, जिसकी वजह से इन्होंने इसको पागल मूर्ख कहा था, पढ़ा लिखा मूर्ख शासक कहा था, ठीक है। तो ये इसका बहुत ही डिसीजन फेल हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों खुरासान अभियान की विफलता। दोस्तों ये जो, जो ये है खुरासान, यह कहाँ आता है दोस्तों? यह आता है ईरान में, ईरान वाला एरिया है, खुरासान है ईरान वाला एरिया। दोस्तों आपको बता दूं जो खुरासान है और कराचिल है, दोस्तों इसने क्या किया था कि खुरासान और कराचिल दोनों में, दोनों जगह पे एक टाइम पे ही आक्रमण कर दिया था। खुरासान है आपका ईरान में और जो कराचिल है वह कहाँ पे है? वह है चीन में। तो एक तो सेना पहले से यहाँ पे हारी हुई थी और उसने दूसरा आक्रमण यहाँ पे कर दिया, ठीक है। तो कुल मिला के इसने दोनों जगह पे ही उसने हार खाई थी, ठीक है। तो इसलिए ये दोनों ही इसके विफल हो गए थे और ये उसके फेलर डिसीजन थे, शामिल हो गए। दोस्तों तीसरा है दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि, ठीक है। दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि। दोस्तों जैसे दोआब क्षेत्र क्या होता है, मान लीजिए, रुक जाए आपको बता देता हूँ। मान लीजिए ये कोई, जैसे अपनी ये है, ये भारत है, सॉरी मान लीजिए कुछ भी है, ऐसे छोड़ दीजिए। यहाँ से एक नदी निकली है ऐसी है, और जो दूसरी नदी है वह यहाँ से ऐसे निकली है। तो दोस्तों इन दो नदियों के बीच जो बीच का क्षेत्र कहलाता है वही कहलाता है दोआब क्षेत्र। ये क्षेत्र कहलाएगा दोआब क्षेत्र, ठीक है। तो दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि। अब दोस्तों यहाँ पे इसकी विफलता हुई, यहाँ पे इसकी विफलता हुई, तो इसका जो राजपाट था वह बहुत ही घाटे में चला गया। तो इसने क्या किया कि जो बहुत ही ये, ये वाला क्षेत्र होता है ना जो दोस्तों, जो दोआब वाला क्षेत्र होता है वो बहुत ही उपजाऊ होता है। तो इसने क्या किया कि चलो अपनी जो विफलता हुई है, जो अपना नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई करते हैं कैसे, कर वृद्धि करके। तो उसने क्या किया, जहाँ उपजाऊ क्षेत्र था वहाँ पे इसने टैक्स बढ़ा दिया थोड़ा सा। लेकिन इसकी जो किस्मत ख़राब बोल दीजिए या जो भी बोल दीजिए, तो जैसे इसने यहाँ पे कर बढ़ाया वैसे यहाँ पे बाढ़ आ गई। तो कुल मिला के इसका ये वाला डिसीजन भी फेल हो गया, ठीक है। अब दोस्तों नेक्स्ट है इसका सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन, ठीक है। सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया। कहने का मतलब दोस्तों इसने क्या किया था, इसने टोकन जो मतलब टोकन करेंसी, इसने सिक्के चलाए थे। किसके? तांबे के। पूछा जाता दोस्तों कि तांबे के सिक्के किसने चलाए थे, तो वह चलाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। दोस्तों यह इसका इसलिए फेल हुआ था, क्यों दोस्तों? इसने यह सोच के चलाया था कि इसमें ज़्यादा ज़्यादा बजट नहीं आएगा, मतलब ज़्यादा हमारी मुद्रा नहीं यूज़ होगी और इसको हम कम समय में बना लेंगे। क्योंकि दोस्तों आज भी जानते हैं यदि आप एक सिक्का बनाते हैं मान लीजिए, यदि आप दस का सिक्का बना रहे हैं तो उसको बनाने में ग्यारह रुपये लागत आती है आपको, यदि आपको पता हो तो। दस रुपये सिक्का बनाते हैं तो दस रुपये से ज़्यादा तो उसकी लागत आ जाती है। और वहीं दोस्तों यदि आप सौ रुपये की नोट बना रहे हैं तो उसमें मुश्किल से कुछ बहुत ही कम कीमत आती है, जो कि जिसमें रोड रुपए की नोट बन जाती है, जो कि सिक्का से बहुत ही कम लागत में बन जाता है। ठीक है, तो वही उसने सोच के बनाया था कि यह इसने तांबे के सिक्के बनाए जिससे कि उसकी लागत कम आए और मतलब उसकी जो संपत्ति है वो थोड़ी विस्तार विस्तृत हो जाए। ठीक है, लेकिन क्या हुआ था दोस्तों, इसने चलाए थे किसके, तांबे के सिक्के। अब उस टाइम पर क्या हुआ था कि पब्लिक ने घर में ही तांबे के सिक्के बनाने लगे, क्योंकि तांबा सबके पास होता था। तो फिर इसका ये वाला भी डिसीजन फेल हो गया, क्योंकि करेंसी अपने आप बढ़ती जा रही थी, क्योंकि लोग जिसको ज़रूरत थी वह खुद घर में बना लेता था। तांबा चीज़ है, तांबा सब लोग बना लेते थे। ठीक है, तो आपको दोनों ही चीज़ें याद रखनी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों जो नेक्स्ट पॉइंट है वह है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट। दोस्तों हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट। ठीक है दोस्तों, जिसने इसने जो कृषि संबंधित एक डिपार्टमेंट बनाया था, जिसका नाम क्या था, दीवाने कोही। दीवाने कोही बनाया था दोस्तों, आपको याद रखना है। और दोस्तों इसमें जो कार्य करता था, जो इसको चलाता था, उसको बोला जाता था क्या, आमिर कोही, आमिर कोही। ठीक है, आमिर ए कोही। ठीक है, आपको दोनों ही चीज़ याद रखनी है कि उस जो दीवान, जो डिपार्टेड डिपार्टमेंट था उसका नाम क्या था, दीवाने कोही, और जो उसमें कार्य करता था वो उसका नाम था आमिर कोही। ठीक है, और दोस्तों इसने जो टका चलाया था वह जीतल और ये ब्रॉन्ज। ठीक है, ये सब चीज़ आप बता चुका हूँ कि तांबे के सिक्के किसने चलाए थे। दोस्तों नेक्स्ट है दोस्तों, इसने हाँ इसके बारे में एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको दोस्तों कि जब इसका टाइम पीरियड था, शासनकाल था, इसी के टाइम पीरियड पे दक्षिण भारत में 1336 में हरिहर और बुक्का नामक दो दो भाई थे दोस्तों। हरिहर बुक्का नामक दो भाई थे जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। ठीक है, वह किसके शासनकाल में, मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर ही की थी। ठीक है, 1336 में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी। और दोस्तों 1347 में महाराष्ट्र में बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी, जो कि की थी किसने, अलाउद्दीन बहमान शाह या हसन गंगू ने। ठीक है, ये दोनों ही क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। हसन गंगू, हसन गंगू ने किसकी स्थापना की थी? ठीक है, हसन गंगू ने की थी बहमनी साम्राज्य की स्थापना, और जो हरिहर एवं बुक्का ने की थी वह की थी विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। ठीक है, और दोस्तों नेक्स्ट है तेरह सौ इक्यावन में, में सिंध में विद्रोह के दौरान इसकी मृत्यु हो गई। दोस्तों तेरह सौ इक्यावन में, सॉरी इक्यानवे नहीं इक्यावन, तेरह सौ इक्यावन में सिंध में विद्रोह के दौरान इसकी मृत्यु हो गई दोस्तों। दोस्तों एक इतिहासकार हैं, इतिहासकार हैं, क्या नाम उनका, जियाउद्दीन बर्नी। आपको याद रखना दोस्तों, जियाउद्दीन बर्नी।
इनसे एक इंपॉर्टेंट बहुत क्वेश्चन बनता है। यह इंपॉर्टेंट आईएमपी आप लिख लीजिए, आईएमपी मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट। जियाउद्दीन बर्नी ने क्या कहा था दोस्तों, जब इसकी मृत्यु हो गई थी तो जियाउद्दीन बर्नी ने कहा था राजा को लोगों से और लोगों को राजा से छुटकारा मिल गया। ठीक है, यह पूछा जाता है दोस्तों क्वेश्चन कि राजा को लोगों से और लोगों को राजा से छुटकारा मिल गया, यह किस इतिहासकार ने बोला है या तो फिर यह किस राजा के लिए बोला गया है। तो यह दोनों ही आपको याद रखने हैं। जियाउद्दीन बर्नी ने बोला है, किसके लिए बोला है, मोहम्मद बिन तुगलक के लिए बोला है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों तेरह सौ इक्यावन में इनकी मृत्यु हो जाती है और इनके बाद जो शासन में आता है वह आता है इनका चचेरा भाई फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, इनका जो शासनकाल था वह था तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ नहीं तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ इक्यावन तक था मोहम्मद बिन तुगलक का। अब जो तेरह सौ इक्यावन के बाद जो आगे का शासनकाल होगा वह फिरोज शाह तुगलक होगा। तो चलिए उसके बारे में देखते हैं। अब शासनकाल आता है फिरोज शाह तुगलक का। फिरोज शाह तुगलक, इनका शासनकाल होता है तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अठासी तक। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक थे जिनके बारे में एग्जाम में बहुत ही क्वेश्चन बनते हैं। आप इनके बारे में एक एक चीज़ देखिएगा ध्यान से, बहुत अच्छे से पढ़िएगा। ठीक है, और जितनी चीज़ें हो सके जो आपको पता ना हो तो उनको नोट डाउन भी करिएगा, क्योंकि मैं आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। दोस्तों पहला है, इसे दिल्ली सल्तनत का अकबर कहा जाता है। दोस्तों ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसे दिल्ली सल्तनत का अकबर कहा जाता है। इस बात से आपको पता चल गया होगा कि ये कितने बहुत महान शासक हुए थे। ठीक है, क्योंकि इनको दिल्ली सल्तनत का अकबर कहा जाता था। दोस्तों यह एकमात्र दिल्ली सल्तनत में ऐसे शासक हुए थे जिन्होंने अपना राज्याभिषेक दो बार करवाया था। दो बार राज्याभिषेक करवाया था उन्होंने। आप बोलेंगे कि दो बार कैसे करवाया? दोस्तों जब इनके जो पहले जो भाई थे, कौन, मोहम्मद बिन तुगलक, इनकी मृत्यु हुई थी सिंध में। ठीक है, तो दोस्तों सिंध में ही इन्होंने राज्यपाट को संभाल लिया। तो इनका जो पहला राज्याभिषेक हुआ था वह हुआ था सिंध में, और इनका जो दूसरा राज्याभिषेक हुआ है वह हुआ है दिल्ली में। ठीक है, तो आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी है कि जो इनका पहला राज्याभिषेक हुआ था वह सिंध में हुआ था और इनका जो दूसरा राज्याभिषेक हुआ है वह हुआ है दिल्ली में। दोस्तों दिल्ली सल्तनत में तो फिरोज शाह तुगलक ने दो बार करवाया था। और यदि क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जो मुगल काल था, मुगल काल में दो बार राज्याभिषेक करवाने वाला शासक कौन था, तो दोस्तों वह था औरंगजेब। औरंगजेब ने दो बार राज्याभिषेक करवाया, एक बार करवाया था दिल्ली में और दूसरी बार करवाया था आगरा में। ठीक है, तो आपको ये दोनों ही चीज़ें याद रखनी है। फिरोज शाह तुगलक ने करवाया पहला सिंध में और दूसरा करवाया दिल्ली में, और औरंगजेब ने पहला करवाया दिल्ली में, दूसरा करवाया आगरा में। ठीक है, आपको ये दोनों चीज़ याद रखनी है। दोस्तों नेक्स्ट है, अपने शासनकाल में इसने छह शहर बसाए, ठीक है दोस्तों, अपने शासनकाल में इसने छह शहर बसाए थे। पहला हिसार मतलब फिरोजा का नाम, दूसरा फतेहाबाद सन फतेह खान के नाम पर, ठीक है, इन्होंने अपने, ठीक है, फतेह खान के, इनके जो बेटे थे उनके नाम था फतेह खान, उनके नाम पे बसाया था फतेहाबाद। दोस्तों दूसरा तीसरा है फिरोजपुर, ठीक है दोस्तों, इसके जो शासन ये शहर है इनसे क्वेश्चन बनते हैं बनते हैं। हिसार पूछा जाता है कि हिसार किसने बसाया था, फतेहाबाद, फिरोजपुर। दोस्तों चौथा है फिरोज शाह कोटला। दोस्तों ये ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी करंट से भी इसको रिलेट कर सकते हैं कि फिरोज शाह कोटला किसने बनवाया था। दोस्तों वह बनवाया था फिरोज शाह तुगलक ने। दोस्तों जब इसने फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया था तब यह दुर्ग के रूप में बनवाया था, लेकिन अभी हाल में ये क्या है, एक मैदान है, कहाँ, दिल्ली में है। लेकिन उसका अभी हाल ही में नाम बदल कर क्या रखा गया है, अरुण जेटली। और अरुण जेटली मैदान में ही विराट कोहली के नाम का स्टेडियम भी बनवाया गया है, ठीक है। तो आपको ये तीनों चीज़ें याद रखनी है, चारों चीज़ें मैंने बताया आपको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। पांचवा है फिरोजाबाद, ठीक है, फिरोजाबाद बसाया। दोस्तों यह ग्लास सिटी ऑफ इंडिया बोली जाती है, ठीक है, आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप याद रखिए। दोस्तों जो लास्ट इंपॉर्टेंट सबसे है वो है जौनपुर। जौनपुर इसने किसके नाम पर बसाया था, अपने जो भाई थे कौन, मोहम्मद बिन तुगलक उर्फ जूना खान। जूना खान इनके बड़े भाई के नाम पर इसने बसाया था जौनपुर, ठीक है। जौनपुर को क्या बोला जाता है, सिराजे हिंद कहते हैं, सिराजे हिंद, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये जितनी भी चीज़ें आपको याद रखनी है बहुत अच्छे से याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है सिंचाई के लिए सबसे ज़्यादा नहरें बनवाने वाला शासक था, ठीक है, ये मैं आपको अभी बता चुका हूँ कि जो सबसे ज़्यादा नहरें बनवाने वाला शासक कौन है, फिरोज शाह तुगलक है। और जो प्रथम शासक कौन है जिसने नहरें बनवाई थी वह कौन था, गयासुद्दीन तुगलक। तो आपको दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, आपको दोनों ही चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट, इसने सिरसा में एक नहर का निर्माण करवाया और इसने वहाँ 1200 बाग लग, लगवाए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो दोस्तों फिरोज शाह तुगलक को शहरों का और नहरों का बादशाह कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। फिरोज शाह तुगलक को शहरों का एवं नहरों का, ठीक है, बादशाह कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट है, इसने अशोक के टोपरा स्तंभ और मेरुत स्तंभ को दिल्ली स्थानांतरित किया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही है, ठीक है। नेक्स्ट है, इसने जगन्नाथ मंदिर को नष्ट करवाया और ज्वालामुखी मंदिर को लूटा था।
ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। इसके बाद है, इसके बाद इसने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया। दोस्तों जजिया कर, यहाँ पे बात हुई जजिया कर, इसके बारे में आपको पहले भी पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। ठीक है, यदि आपने नहीं देखा है तो बहुत अच्छे से देख लीजिए, उसमें मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया है। लेकिन चलिए एक बार फिर आ गया तो एक बार फिर आपको बता देता हूँ। दोस्तों जो जजिया कर है वह एक तरीके से जीएसटी कर के टाइप से है। ठीक है, जीएसटी के टाइप से। दोस्तों इसकी जो शुरुआत की थी वह की थी मोहम्मद बिन कासिम ने। सबसे जो पहला शासक था दोस्तों वह मोहम्मद बिन कासिम था। आपको याद रखना है कि जजिया कर की शुरुआत सबसे पहले किसने लगाया था, वह लगाया था मोहम्मद बिन कासिम ने। और जजिया कर किसके ऊपर लगाया जाता है दोस्तों, वह सिर्फ हिंदुओं पर लगाया जाता था। ठीक है, लेकिन जो मोहम्मद बिन कासिम था उसने विकलांग महिलाओं एवं ब्राह्मणों को, तीनों को छूट प्रदान की हुई थी। ठीक है, विकलांग महिलाओं एवं ब्राह्मणों को। तो पहला शासक हुआ मोहम्मद बिन कासिम। दोस्तों जो सेकंड शासक आता है वह आता है फिरोज शाह तुगलक। दोस्तों जिसके बारे में अपन पढ़ रहे हैं। दोस्तों फिरोज शाह तुगलक एक ऐसा शासक था जिसने जजिया कर लगवाया। इसी के जजिया कर को पूर्णतः जजिया कर कहा जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसने किसी भी प्रकार की कोई छूट नहीं दी थी, मतलब किसी महिला को ना तो ब्राह्मणों को कोई छूट नहीं दी थी, मतलब यह ब्राह्मणों से भी टैक्स लेता था। ठीक है, तो इसके जो जजिया कर को पूर्णतः जजिया कर कहा गया है दोस्तों। तो इसमें सेकंड नाम आ गया कौन सा, फिरोज शाह तुगलक। ठीक है दोस्तों, जो थर्ड नाम आता है वह आता है किसका, अकबर का। तो अकबर ने जजिया कर को पूर्णतः ख़त्म कर दिया था। ठीक है दोस्तों, चौथा नाम आता है वह आता है औरंगजेब का। औरंगजेब ने क्या किया कि इसका जो औरंगजेब का जो जजिया कर था वह भी बिल्कुल सेम फिरोज शाह तुगलक के जैसा था। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसने भी पूर्णतः टैक्स लिया, मतलब सभी से, मतलब ब्राह्मणों से भी टैक्स लिया। ठीक है दोस्तों, जो जजिया कर से संबंधित जो शासक हैं उनका लास्ट नाम आता है वह आता है मोहम्मद शाह रंगीला। मुगल काल के जो शासक थे मोहम्मद शाह रंगीला, इन्होंने जब अंतिम बार सबसे पहले मतलब जजिया कर को पूर्णतः प्रतिबंधित मतलब ख़त्म कर दिया था। और दोस्तों जब से रंगीला ने, मोहम्मद शाह रंगीला, इन्होंने जब से ख़त्म किया है तब से दोबारा जजिया कर नहीं लगाया गया है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों आपको बता दूं जो फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे जो कर लगता था दोस्तों वह लगता था एक बटे दस, एक बटे दस भाग लगता था। ठीक है, आपको याद रखना है दोस्तों, जो फिरोज शाह तुगलक ने सरकारी पद पर वंशानुगत कर दिया था। दोस्तों इस यह ऐसा शासक था जिसने सरकारी पद पर, जो उनके राजपाट में जो सरकारी पद पर होते थे वह उनको वंशानुगत, मतलब जो जिसका पिता है उसी का लड़का उस पर बन जाएगा, उस पद पर होगा। ठीक है, तो ये चारों चीज़ आपको रखनी है दोस्तों। जजिया कर के बाद आपको बता दें कि जो फिरोज शाह तुगलक हैं इसने जजिया कर के अलावा भी और टैक्स लगाए थे। कौन कौन से टैक्स लगाए थे चलिए आपको बताते हैं दोस्तों। इसने जो पहला टैक्स लगाया था वह लगाया था खराज। खराज दोस्तों, खराज, ठीक है, यह एक लगान होता था जो कि एक केवल हिंदुओं से लिया जाता था, मतलब दो हिंदुओं से हो गए, एक खराज हो गया, सेकंड हो गया जजिया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट कर है वह है खुम्स।
दोस्तों खुम्स यह उस पर लगाया जाता था, मान लीजिए जैसे फिरोज शाह तुगलक ने किसी पे शासन किया, मतलब वो आक्रमण किया, अब यहाँ से जो संपत्ति लूटते थे सैनिक तो वह अपने शासन ले आते थे। अब ये जितनी संपत्ति लाई जाती थी इसका कुल इस पे जो टैक्स लगाते थे उसको बोला जाता था क्या, खुम्स। ठीक है, खुम्स। तो आप क्या रखना, खुम्स, खराज, जजिया, तीनों चीज़। दोस्तों यह एक और टैक्स लगाता था, वह लगाता था जकात। जकात दोस्तों यह टैक्स धार्मिक कर था जो कि मुस्लिमों से लिया जाता था, मुस्लिम से लिया जाता था जकात। ठीक है दोस्तों, तो ये चारों चीज़ें आपको याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों तेरह सौ उनहत्तर में, तेरह सौ उनहत्तर में इसने कुतुब मीनार की चौथी और पांचवी मंजिल का पुनर्निर्माण करवाया था। ठीक है दोस्तों, आपको बता चुका हूँ मैं कुतुब मीनार के बारे में। दोस्तों कुतुब मीनार की जो नींव रखी थी वह रखी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, और जो इसको पूर्णता करवाया था वह करवाया था कौन, कुतुबुद्दीन ऐबक के दामाद ने, जिनका नाम था इल्तुतमिश। ठीक है, इल्तुतमिश ने। और दोस्तों उसके बाद जो नाम आता है वह आता है फिरोज शाह तुगलक, जिन्होंने इसकी चौथी मंजिल का निर्माण यानी कि पुनर्निर्माण करवाया और उसमें पांचवी मंजिल भी जोड़ दी थी। ठीक है, और दोस्तों कुतुब मीनार से ही संबंधित एक आखिरी नाम आता है, वह आता है सिकंदर लोदी का। सिकंदर लोदी जो कि लोदी वंश से हैं, इसके अपन आगे पढ़ेंगे। दोस्तों इसने जो इसकी पुनर्निर्माण करवाया था, ठीक है, सिकंदर लोदी ने। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों जनता को आर्थिक मदद देने के लिए इसने एक विभाग बनवाया जिसे दीवान खैरात तथा एक अस्पताल दार उल शिफा का निर्माण करवाया था। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनता की देख रेख के लिए मतलब आर्थिक मदद के लिए इसने जो विभाग बनाए थे उनमें से एक का नाम था दीवान खैरात और दूसरा था दार उल शिफा। दोस्तों जो दीवान खैरात था वह क्या काम करता था, यह अनाथ बच्चों और विधवा महिलाओं की देखरेख का काम करता था। ठीक है, मतलब ये जो दीवान खैरात है आप देख रहे हैं ना, ये दीवान खैरात ये विधवा महिलाओं और अनाथ बच्चों की देखरेख करता था। और जो दार उल शिफा था दोस्तों, यह किस लिए काम आता था, ये मुफ्त में दवाइयाँ बांटता था, मतलब जो मुफ्त में दवाइयाँ देने का काम करवाता था कौन, दार उल शिफा। दोस्तों इसने एक और शुरू किया गया था, इसने एक और विभाग बनाया था जिसका नाम क्या था, दीवान इस्तिहाक। आपको याद रखना दोस्तों। दोस्तों ये चीज़ें बहुत ही मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए लेके आया हूँ जो कि आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। दोस्तों यदि आपने इस वीडियो को देखा होगा तो आपको ऐसी ऐसी चीज़ें पता चली होंगी जो कि आपने पहले कभी नहीं पढ़ी होंगी। इतना मैं आपको मतलब पढ़ी होंगी, कुछ लोग पढ़े होंगे, कुछ लोग नहीं भी पढ़े होंगे, लेकिन यदि आपने पढ़ा तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन यदि आपने नहीं पढ़ा है तो आपको यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और चैनल को लाइक एंड शेयर भी करिएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसने जो दीवान इस्तिहाक बनाया था दोस्तों, उसका नाम, उसका काम क्या था? उसका काम था जो पेंशन लेते हैं दोस्तों, इसके शासनकाल में जो पेंशन लेते थे उनकी देखरेख करने का काम होता था दीवान इस्तिहाक का, ठीक है, दीवान इस्तिहाक का, ठीक है। तो आपको तीनों चीज़ याद रखनी, दीवान इस्तिहाक, दीवान खैरात और दार उल सिफा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सती प्रथा को प्रतिबंधित करने वाला प्रथम सुल्तान था यह कौन? फिरोज शाह तुगलक। सती प्रथा को प्रतिबंधित करने वाला प्रथम सुल्तान था यह, ठीक है। अपन ने अभी दोस्तों किसका किसका नाम पढ़ा सती प्रथा से संबंधित? फिरोज शाह तुगलक, अकबर और औरंगजेब। और जो लास्ट में नाम पढ़ा अपन ने, William Bentinck, Lord William Bentinck का, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें, चारों चीज़ें आपको याद रखनी है दोस्तों। तेरह सौ अठासी में इसकी मृत्यु हो गई थी, तेरह सौ अठासी में इसकी मृत्यु हो गई थी। और तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? नसरुद्दीन मोहम्मद, जो कि इसका शासनकाल था तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ चौदह। लेकिन दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में अभी कुछ चीज़ें हैं जो आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आप उनको बड़े ध्यान से देखिए कौन कौन सी हैं, आप उनको पॉइंट आउट भी करिए। दोस्तों जो फिरोज शाह तुगलक हैं, इसने दो सिक्के चलवाए थे, दो सिक्के, ठीक है। पहला सिक्का था दोस्तों जो था चांदी का सिक्का, जिसको क्या बोला जाता था? अट्टा, ठीक है, अट्टा। आपको याद रखना है, जो चांदी का सिक्का था उसको बोलते थे अट्टा, और जो तांबे का सिक्का था, जो फिरोज शाह तुगलक का तांबे का सिक्का था, उसको बोलते थे बिक। क्या बोलते थे? बिक, ठीक है दोस्तों। तो ये दोनों ही चीज़ें आपको याद रखनी है। चांदी का सिक्का चलवाया था उसको बोलते थे अट्टा, और जो तांबे का सिक्का चलवाया था उसको बोलते थे बिक। दोस्तों इसी प्रकार इल्तुतमिश ने भी दो सिक्के चलवाए थे, मैंने आपको बताया था, आपको याद है। पहला सिक्का जो उसने चलवाया था चांदी का सिक्का, उसको बोलते थे टका, और जो उसने दूसरा सिक्का चलवाया था जो कि था तांबे का, उसको बोलते थे क्या? जीतल, जीतल दोस्तों, ठीक है। तो दोनों में ही आपको फ़र्क याद रखना है, ठीक है। तो दोस्तों नेक्स्ट है, तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? नसरुद्दीन महमूद तुगलक। इसका टाइम पीरियड है तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ चौदह तक, ठीक है। तो दोस्तों इसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। नसरुद्दीन महमूद का जो मंत्री था वह कौन था? खिज्र खान। इसने किसकी हेल्प कर दी थी? तैमूर का। दोस्तों तेरह सौ अंठानवे में दिल्ली सल्तनत पर तैमूर का आक्रमण हुआ था, ठीक है, तैमूर का आक्रमण हुआ था, और इसकी मदद किसने कर दी थी? खिज्र खान ने, जो कि इसका मंत्री हुआ करता था। तो दोस्तों इसने क्या किया, तैमूर लंग ने पूरा राजपाट में आया, शासन लूटा और चला गया, लेकिन गया नहीं दोस्तों। इसने अपना जो सेनापति था वह खिज्र खां को छोड़ के गया, ठीक है, खिज्र खां को छोड़कर चला गया। और नसरुद्दीन महमूद ने क्या किया कि स्वाधीनता स्वीकार कर ली, ठीक है दोस्तों। तो अब उसके बाद तेरह सौ चौरानवे में जब तेरह सौ चौरानवे इसका शासनकाल ख़त्म होता है मतलब चौदह चौदह तक ख़त्म होता है तो उसके बाद जो शासन पर आता है वह तैमूर वंश का ही शासनकाल आता कौन? इसका जो सेनापति होता है वो होता है खिज्र खां। क्योंकि दोस्तों जब इसने इसको हरा दिया था नसरुद्दीन महमूद को तो ये जो खिज्र खान था वह इसका सेनापति बन गया था तैमूर लंग का, ठीक है। तो इसने इसके शासनकाल में इसको नियुक्त कर दिया था, किसको? खिज्र खां को, ठीक है। तो ये दोनों ही चीज़ आपको याद रखनी है। और दोस्तों खिज्र खां के द्वारा ही नसरुद्दीन महमूद को सिंहासन से हटाया गया, जिससे भारत के भारत के प्रथम सिया वंश की स्थापना हुई। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सिया वंश की स्थापना किसके टाइम पर हुई, तो वह हुई थी खिज्र खां के द्वारा, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा आपका तुगलक वंश। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। दोस्तों बहुत मेहनत करते हैं, यदि आपको सच में अच्छा वीडियो लगा है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you and good night.